एम्यू में कोरोना विस्पोर्ट के पीच वालिगट दौरे पर सीम योगी अपसरों और डॉक्टों के साथ संक्रमन रोतनी की रणनीती पर की चर्चा सीम योगी ने अलिकड़ के इंटिग्रेटिड कमांड कोविट सेंटर का ज्राय सलिया कहाई यूपी में तीस लहे से रिपट्टे की तयारी तेश कोरोना संक्रट के बीच शिवराज सरकार का बड़ा एलान परिवार की मुख्या की मौत पर हर महीने 5000 उपई की मदद पिर परिवार को फ्री राशन और बच्चो को मिलेगी मुप्त सिक्षा काम शुरू करने के लिए सरकार की गैरेंटि पर मिलेगा लौन बच्चों के लिए को वैक्सिन के ट्राइल को मंजूरी DCGI ने क्लिनिकल ट्राइल की मंजूरी दी 2-3 साल के बच्चों पर होगा ट्राइल भारत बायोटेक बनाएगी बच्चों के लिए वैक्सिन 525 बच्चों में होगा वैक्सिन का ट्राइल बच्चों का कोरोना वैक्सिन बनाने वाला तीसरा देश बने का भारत क्यानिडा और अमारिका बना चुका है बच्चों का कोरोना वैक्सिन लॉक्डाउन के दौरान ओनलाइन क्लासेज का साइट एफेक्ट बच्चों की आखों में हो रही है परिशार लॉक्डाउन का बच्चों पर सबसे ज़दा असर बच्चों की मानसिक और शारेनिक सेहत पर बुरा प्रहा पोविशील की दो डोस के बीच ग्याब पढ़ाने की सिपारिश की गई है वाक्सिलेशन पर सरकार की पैनल की सिपारिश कोविशील के दो दोस के बीच ग्याब 12-16 हफ्ते करने की सिपारिश भी गई है कोरोना संटर में लोग 6 मईने बाद ही ले सकेंगे वैक्सीन गर्बवती महिलाओं के लिए वैक्सीन को लेकर भी सिपारिश गर्बवती महिलाओं अपनी इच्छा अनुसार ले सकती है वैक्सीन स्तन्पान कराने वाली महिलाएं कभी भी लगवा सकती है वैक्सीन कोरोना महमारी के बीच अब देश के देश में काली बिमारी का खत्रा ब्लाक पंगुस से जा रही है 50 पीस दीजा दली महराज तो गुजराज समेट कई राज्यों में ब्लाक पंगुस की मामने बढ़े हैं लोगों की जा रही है आखों की रौष्णी उप्राज के सूरत में ब्लाक पंगुस के चलते आज़ लोगों की रौष्णी गई कोरोना के चलते, कोरोना की इलाज की दुरान भी आखों की रोश्टी गई नुद्ध प्रतेश, मध्धिप्रतेश और बिहार में भी काली बिमारी का कहर सीम यूगी आधितिनाथ ने ब्लाक फंगस पर तैयारियों की रिपोर्ट मागी मध्धिप्रतेश में ब्लाक फंगस के करीब 50 मामने सामने आये पट्टा एम्स में ब्लाक फंगस के पांच परीज आईजी आईएमस में भी एक कर्चल रहा एलाज आखों तक फेल संक्रमन और लाटी हर्ती भी गर गई हर्याणा में भी जाल फिलाने लगा है ब्लाक फंगर्स आप तब 40 से ज़ादा बरीज मिले जी हिंदुस्तान की खबर का बड़ा असर उन्नाफ में गंगा किनारे शवों को दफन करने की जांस के आदेश दिये गए है सरकानी शवों को नदी में बहाने बलगाई रोग राजीपूर के जीयर में घाट पर माइक से की अपील प्रिशासन करवाएगा अंतम संसकार बिहार के बकसर में गंगा नदी में मिरे फिर मिरे शव गंगा नदी में लगे महाजाल में फसे 5 शव बकसर जिला प्रिशासन ने 5 शवों को तफ्टाया 54 गंटे में नाओ से गंगा में हो रही है पेट्टोरी केंद्र की तरफ से राज्यों को दिये गए वेंटिलेटर चालू नहीं होने पस्वास्त मंत्राले ने जटाई नराजगी केंद्र सरकार ने साथ राज्यों को चिठी लिख कर जटाया है थ्राक्स वैक्सिन को लेकर सियम अर्विन केश्वीवाल का केंद्र पंधिशाना राज्यों को आपस में लडने के लिए छोड़ दिया है इंटर्नाशनल बार्केट पे आपस में लड़ रहे है राजे कोरोना वैक्सिन के लिए दिल्ली, उत्तप्रदेश, महराश्टु समें 10 राजे ग्लोबल टेंडर करेंगे दिल्ली में कोरोना पॉजिटिविटी रेट घट का 14 पीसदी हुई उक्सिजन की खपत में भी आई कवी दिल्ली को अब रोजाना 582 मिट्रिक टन उक्सिजन की जर्वत है दिल्ली के टेपिटी सियम मरेश से सोधिया ने केद्र सरकार का अभार जुताया कहा संकट की घड़ी में केंद्र का मिल रहा है पूरस सैध्यो इम्रान हुसेन को दिली हाईपूर से बड़ी राहत ऑक्सिजन होजिंग से जुड़ी याचुका खारिच की गई जर्मनी से भारत पहुंची मेडिकल साहिता ग्रीस फिनलैंड से भेजी गई मदद्र ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर दवाईया वैक्सीन मौचु बहराज पे जालना और प्लधाना में वैक्सीन की कमी दिखाई दी वैक्सीन लगवानी के लिए नोगों पीन नम्बी कतार देश में कोरोना संक्रमन की केस में फिर आई तेजी 24 खंटे में कोरोना की 3,62,000 से जादा नए केस लगाता दूसरे दिन देश में मौत का आकणा 4,000 के पार पहुंचा मौंबई में भी संक्रमन और मौत का आगड़ा बढ़ा मौंबई में 2,000 से जाद नए मामले और 66 मरीजों की मौत जारकण में एक साथ दो हफ़ते के लिए बढ़ाया गया लॉकडाउन जारकण सरकार ने 27 वही तक लगाया सक्ट लॉकडाउन दूसरी राज्यों से जारकण आने वाले लोग किये जाएंगे क्वारिंटीन, साथ दिनों तक क्वारिंटीन किये जाएंगे प्याहार बहर से आने वाले लोग शिम्ला में लॉकडाउन की दौरान सक्टी कोरोना प्रोटोकॉल के साथ आने जाने वाले बहरों की चेक कोरोना संकट की बीच पूरे में ऑक्सीजन की सुविधा की साथ आटो एम्बूलेंस पीपीई के पेहन का कोरोना की मरीजों को अस्पिताल पहुचा रहे है और टोचाला पर्याड़ा के कदाल में पांच मीनी बस को एंबुलेंस बनाया गया है कोरोना मरीजों को मिलेगी राहत परदेश के हटा में रेमडीसी वेर की काला पजारी करते हुए पकरा गया युवाट 15-15,000 रुपे में बेशाना रेमडीसी वेर इंजेक्शन कमलाजू के मदूराई मेर MDC1 इंजेक्शन के ये प्रतर्शन बड़ी तादात में लोगों ने कलेक्टर ओपिस की बाहर गिया प्रतर्शन अधरबाद में ईत के खरीदारी के बीच क्रूना गाइडलाइंस के उड़ी धज्या चौर मिरार इलाके में लोगों की भारी तल्फ्र